हेलो दोस्तों मैं हूँ सनी और स्वागत अब सभी का फिल सेक न्यू ब्लोग पे दोस्तों आज मैं घर पे बहुत ही ज़्यादा बोर हो चुका हूँ तो मैंना सोचा चलो कहीं घूम के आते हैं और मैं जहां पे जा रहा हूँ घूमने के लिए वहां का प्लेस बहुत ही ज़्यादा उसम है तो दोस्तों चलिए ब्लोग को स्टार्ट करते हैं जोश्तों फैनली हम पहुच चिके अपने डिस्टिनेशन पर है और मैं आपको बता दूँँ तो अभी थोड़ी दर पहले हलकल की बारी सुभी जिसकी वज़य से यहां कभी और भी ज़्यादा खुबसूरत हो चुका है और पीछे यहां पर नदी है तो हम सबसे पहले चड़ेंगे पहाड पे पीछे पहाड है वहां पर चड़ेंगे फिर आपको नदी दखाएगे और यहां पर ट्रेक वगरा भी यह पूल वगरा भी बहुत ही सा अंदर है और यह मैं आपको बता दूँ यह Christian Hills है जो की आपको ख्रीटी के अंदर बोड़ पे आपको मिलेगा तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं पहाड के उपर उसके बाद देखते हैं यहां का लोकेशन बहुत ही जबर जासे जड़ जयते हैं बहुत ही बुरा हाल हो चुका है आप देख सकते हैं हम कहां थे उस जगा पर नीचे में और अभी यहां है और मेरे पाइक नीचे खड़ी है मैं आपको बता दूँ यहां पर छोटी-छोटी जब पतेर होती जिसकी वज़ए से पैर बहुत ही ज़दा स्लीप करता है तो भाई जब भी आप चड़ो तो अराम से चड़ना ताकि गिरे नहीं आप और कुछ आपको हो ना हो क्यों कहीं भी चोट ले सकती है जिसके आप चलो अलाम से और भाई बता दूँ तो पीछे देखो कितना बावाल सभी हुए और मेरे भाई लोग मियां पीछे यहां पर देख लो यहां आए आए आपको दिखर आओगा पीछे ना टॉप ऑप देहिल पर चड़ेंगे और से मिलेंगों लागे चड़के बहुत पूरा हाल हो चुका है इधार का नजार आपको बताएं तो आप देखो बहुत सारे पीड़े और मैंने आपको बता रहता है नदी भी यहां पे साथ में आप इधार देखो इस साइट पे नदी है और इस पे अभी बहुत यदा पानी आ चुका है क्योंकि यहां पे काफी दिनों से continue बारिस हो रही है जिसकी वज़ाद से नदी में बहुत ज़्यदा पानी आ चुका है तो मैं आपको उसका भी सीन दिखाऊंगा जाके नीचे उतर के बहुत ही आस्वम भी हो आपे जाने के बाद मैं आपको बता रहा था यहां यह कुछ आने वाली नहीं आ चुकी है तो उससे पहले हम उपर चलते हैं और यहां जाके देखते हैं कैसा ब्यूदा आने वाला है मैं टॉप अधे हिल पे होने का यह पूरा ग्रिड़ी सीटी है और यहां पे जो है एरपोर्ट है यह बहुत ही सांदार है हुआ हुआ दोस्तों बारिस की वजए से अभी बारिस जस्ट खतम हुई है पांच मिनिट हुआ है और मैं बताओं तो मेरा टाइम पूरा आदा घंटा लॉस हो चुग है जिसकी वज़ाए से वीडियो बहुत ही खराब बनने वाली थोड़ से क्वालिटी खराब हो जी क्यूंकि मौसम का जो वासम हो रहा था खराब हो चुग है मेरे यहां भाई लोग कुछ बैठे हुए मामा खा रहे ममा मतलब की मैं आपको नहीं बताओंगो क्या आप खुद गेज करते हैं और हम चड़ने वाले उपर अब आपको उपर से भीउस दिखाऊंगा जो की बहुत ही सांदर है कि बहुत है और बारिस खत्म होने के बाद आप देखो यह ट्रैक का भीउस कितना लाजवाब है यह विकी है पीछे और मैं आपको दिखा दूँ यहां का भीउस देखो आप यह पूल है पीछे साइड और यहां पर यह महाला साब क्या कर रहे देखो पूसप चलो आज देखते कौन सब जैदा बार मारता है चैलेंज है पूसप चैलेंज इन दोनों का बीच में आज अभी स्टार्ट होगा चलो बिकी ने लगाया है 20 रेपिटेशन अब है रितिक की बारी चलो रितिक चलो रितिक और यह चीटिंग कर रहा भाई बहुत ही गंदा तरीका से चीटिंग ऐसे से कर रहा है इससे होने वाला है नहीं ठीक है ला उरा सिंगा चेचीज बंदा यह इसके मेजटि हो चुकी है यह खुद कर रहा था पर मेजटि हम नहीं करते हैं और यहां देखो भाई क्या बहुत ही ज्यादा अस्व हो चुका है बारिस होने के बाद और भी ज्यादा मैंना सोच रखा था कि भाई मेरी वीडियो आज तो गई नहीं बनने वाली ब्लोग आ अच्छे से ब्लोग बन चुकी है तो प्लीज आप देख लो यहां का भीव क्या बोलना चाहते हैं अब क्यों मार पड़ेगा भाई अच्छा यह भीग चुका है जिसके वज़े से इसको मार पढ़ने वाला और यह बेवाफास नाम है इसी गल्फिंड इसको छोड़के भा इसका बुरा हाल हो चुका है है यह सिंगल बंदा है ठीक है ना प्लीज इसको फॉलो करें इंस्टाग्राम का आईडिया आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा बहुत ही सरीफ लड़का है ठीक है स्मार्ट है है हैंसम है भाई तो दोस्तों आज का ब्लोग हम यहीं पे मेरा ब्लोग और अगर आपके पास कुछ भी कमेंट ना तो प्लीज एक हार्ट छोड़ देना ताकि मुझे हमेशा मोटिवेशन मिलते रहे और मैं आप लोगों के लह साई ब्लोग बनाता हूं हमेशा और चैनल को क्या कर दें लाइक और कमेंट करें सबसे जाड़ा सबसे लाइक करिए और कमेंट जरूर करें